नमस्कार ममाही पठाई ब्येस क्राइम इंडिया नियूज में आपका स्वागत है शम्शिर खान की खास खबर पर एक नजर इस वाल जिले के किसानों ने प्रतिकुल स्थितियों में भी धान की अच्छी पैदावर ली है इस कारण धान की खरीदी केंडर पर धान की आवक में भारी रुद्धी हुई है अभी तक जिले के 73-11 दान धान खरीदी केंडर पर करीबर 20,917 किसानों ने 6,83,517 क्विटल धा जमा की गई है भंडारा जिले में खारिक मौसम के दोरान फसर बुआई में खेती का शेत्र 2,10,000 हेक्तियर है बेसे लगभग 1,82,000 हेक्तियर शेत्र में धान की फसल की खेती की जाती है वही से शेत्र में सोयाविक पूर गन्ना हल्दी एवस सब्जियों की वसलों की जहाए की है शेत्र लगभग 65 प्लस होने का अनुमार है मौसम की शुर्वात में पारिष भादित होने इसके बार भारिष एवववफसल हात में आने की फीति में पारिष की वापसी के कारत किसानों को नुकसान होने के बाउजुद धां के प्रिदावर में काफी संकेथ है तिलाल जिले के अनिक केंद्र पर आरदाना उपलब्द नहीं होने से धान खरेगी बंद है वहीं कुछ जब गोदां भरे रहने से खरीदी ठाप हुई है अभी भी जिला प्रशाशन द्वारा धान की उचल करने नहीं होने से किसानों के सेक्रों क्विंटल धान कें करने की मां किसानों की और से हो रही है बीस क्राइम इंडिया न्यूज की रोजाना खबरों के लिए यूटूब चैनल वेब साइट फेस्बूक ट्वीटर इंस्टाग्राम पर लाइक कमेंट और शेयर करें साथ ही यूटूब पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आप को डाउनलोड कर रोजाना खबरों के लिए हमसे जुड़े रहे